Hi guys, good afternoon. मैं हूं आशीष सर और आप देख रहे हैं Top Ten Classes. तो गाइस, पिछले दो चार दिनों से आपके वीडियोस आपको नहीं मिल रहे होंगे, आप लोगों ने लगातार तीन चार दिन से वीडियोस नहीं पाए हैं। तो आज हम लोग फिर से अपने चैनल पे आए हैं। तो फिर से आने का मतलब है कि गाइस, आप लोगों की कहीं ना कहीं उपस्थिति कमज़ोर पड़ रही है, कहीं ना कहीं आप लोग अपने क्लासेस को मिस करते हैं और आपकी रिप्लाईज नहीं मिल पाती हैं, इसलिए थोड़ा सा होपलेस होना पड़ जाता है। मैंने आपको क्या बताया कि if really you want to get something then beeps and comment must be, because your comments and your beeps are always telling that what is running with your minds and what can I change in my teaching skill. अगर आप लोग बताना शुरू करेंगे, आपके कमेंट्स से हमें क्लियर होता है कि आपको डाउट्स क्या है, आपके बीप्स से ये पता चलता है कि आप मेरे साथ जुड़े हुए हैं और आपको प्रॉब्लम्स कहाँ पे हैं। जब आपकी प्रॉब्लम्स हमारे सामने आती हैं गाइस, तो we are just going to remove that type of doubts in your brain, from your brains. अगर ब्रेन से अपने अपने डाउट्स निकालने हैं तो कम्प्लीटली आपको ज्वाइन करना होगा, आपको अच्छे से रिप्लाई करनी होगी। जब आप वीडियोस को देखते हैं तो आपका कंसंट्रेशन टोटल आपके वीडियोस पे होना चाहिए, क्योंकि always mind that a bad evils are going to infect our minds easily. एक बुरी चीज़ होती है जो अपना प्रभाव बड़े जल्दी से दिखाती है और आसानी से वो हम पे घर कर जाती है। तो हमें सबसे पहले अपनी उस बैड इविल्स को ही कंट्रोल करके बाहर करना है। यानी कि जब कुछ अच्छी चीज़ें मिलती हैं तो उससे हमारा मन विचलित होता है ना, तो अच्छे को पाना है तो सबसे पहले अपने मन को अपने कंट्रोल में रखना सीखिए, because if your mind will be under of your control then you can do whatever you want. जो भी आप चाहते हैं आप वो कर सकते हैं। तो today we will read something else. आज हम कुछ और पढ़ेंगे। तो आज हमारी बारी है, आज हम पढ़ेंगे use of while second. While, while का मतलब क्या होता है guys? If we will search on your Googles और यूट्यूब्स और समथिंग एल्स, हम इसको सर्च करते हैं तो इसका अर्थ क्या होता है? जबकि होता है। क्या होता है? जबकि। ठीक है। तो now today we will talk about this one. जब हम इस वाइल को उसके शाब्दिक अर्थ में पढ़ना शुरू करते हैं, whenever we are going to read its actual means, इसके वास्तविक मीन्स में इसको पढ़ना शुरू करेंगे गाइस, तो always mind that there is a use of while that as a conjunction. इसका प्रयोग हम किस तरीके से करेंगे? कंजक्शन के रूप में करेंगे। कंजक्शन मीन्स जानते ही है ना guys, the word which is going to join another sentence और word with one sentence to another. ठीक है, क्या होता है कंजक्शन? कंजक्शन का मतलब होता है जो एक वाक्य को दूसरे वाक्य से जोड़ने का काम करे। तो अब जब हम इसको एक्चुअल वर्ड में पढ़ते हैं तो इसका अर्थ होता है जबकि, और जबकि तभी यूज होता है कि जब हम एक के साथ में दूसरा कॉम्प्लीमेंट सेंटेंस लेकर चलते हैं तब। जैसे मान लीजिए अगर हो जाए कि मैं अंग्रेजी सीखता हूं जबकि वह हिंदी बोलता है। ठीक है, मैं अंग्रेजी सीखता हूं जबकि वह क्या करता है, हिंदी बोलता है। तो मैं अंग्रेजी सीखता हूं, सबसे पहला सेंटेंस ये हुआ, वह हिंदी बोलता है दूसरा सेंटेंस हुआ। तो जबकि क्या कर रहा है, दोनों सेंटेंसेस को ज्वाइन करने का काम कर रहा है, ज्वाइंडर का काम कर रहा है, इसे कनेक्ट करने का काम कर रहा है ना। तो whenever we are talking this type of words are going to join two sentences together, that is called the conjunction. जब ऐसे वर्ड्स दो, जो दो वाक्यों को जोड़ने का काम करें उसी को कंजक्शन कहते हैं। तो वह मैं अंग्रेजी सीखता हूँ, ये सेंटेंस कौन सा हुआ गाइस, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस। कौन सा हुआ, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस। तो कौन सीखता है, मैं सीखता हूँ। मैं की इंग्लिश क्या होती है, आई। अब उसके बाद करता क्या हूँ गाइस, सीखता हूँ। सीखने की इंग्लिश क्या होती है, लर्न। क्या होती है, लर्न। I learn. क्या सीखता हूँ, इंग्लिश। I learn English. जरा जवाब दीजिए, ऐसे लग रहा है कि क्लास में आप हैं ही नहीं, रिप्लाई बराबर होनी चाहिए। ठीक है, I learn English, मैं अंग्रेजी सीखता हूँ, जबकि वाइल, उसके बाद वह हिंदी बोलता है, ही स्पीक्स, ही स्पीक्स हिंदी। क्या बोलता है, ही स्पीक्स हिंदी। जैसे माँ मेरे लिए खाना बनाती है जबकि आप मुझसे झूठ बोलते हैं। ओके गाइस, माँ मेरे लिए क्या करती है, खाना बनाती है, जबकि आप मुझसे झूठ बोलते हैं। तो अब यहाँ सेंटेंस को हम गेस करेंगे तो क्या हो जाएगा, माँ मेरे लिए खाना बनाती है, कौन सा सेंटेंस हो रहा है, फिर से सेम सेंटेंस है, प्रेजेंट इंडिफिनिट। तो कौन बना रहा है, माँ। माँ की इंग्लिश क्या हो जाती है, मदर। अब मदर क्या कर रही है, खाना बनाती है। तो खाना बनाने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, कुक यूज़ करते हैं। क्या यूज़ करते हैं, cook. And mother is a singular number, माँ क्या है, एक वचन है, इसलिए इसके साथ में हम क्या करेंगे, कुक्स करेंगे। मदर कुक्स, क्या कुक्स करती है, फूड। मदर कुक्स फूड, किसके लिए, फॉर me. Mother cooks food for me, माँ मेरे लिए खाना बनाती है। जबकि, जबकि आपका आ गया ना वाइल, वाइल तुम या आप मुझसे झूठ बोलते हो तो आपकी इंग्लिश क्या हो जाती है? यू, यू हो गया। फिर आप क्या करते हैं? झूठ बोलते हैं। Okay guys, now just try to analyse. बोलने की बात आई ना, तो बोलने की इंग्लिश क्या होती है? क्या होती है, क्या होती है? स्पीक। हाँ स्पीक होती है, लेकिन guys just mind about that, मैंने आपको कई बार बताया है कि झूठ बोलने का वर्णन जैसे ही होगा वैसे ही बोलने की इंग्लिश चेंज हो जाती है। बोलने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं? टेल यूज़ करते हैं। तो you tell a lie, tell a lie किससे? टू मी। ठीक है, जैसे वह मेरे साथ खेल रहा है जबकि, जबकि आप मुझे परेशान कर रहे हो। Okay guys, now just mind once again, क्या हो गया? वह मेरे साथ खेल रहा है जबकि आप मुझे परेशान कर रहे हो। Now just once again sentence change हो रहा है ना, जबकि आप मुझसे झूठ बोलते थे, अब यहाँ पे क्या हो रहा है? जबकि आप मुझे परेशान कर रहे हो। तो now we are talking about present continuous. अब प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस की बात हो रही है, वह मेरे साथ खेल रहा है तो क्या हो जाएगा? कौन खेल रहा है? वह ही हो गया। अब ही के साथ इसमें क्या करते हैं? इज का प्रयोग करते हैं। तो he is कर क्या रहा है? वो खेल रहा है। खेलने की इंग्लिश क्या हो जाती है भैया? प्ले होती है। प्ले में क्या लग जाएगा? I N G, because it is a continuous. तो ही is playing, कैसे खेल रहा है? मेरे साथ साथ की इंग्लिश क्या होती है? विथ। और उसके बाद किसके साथ में खेल रहा है? मी, विथ मी। जबकि, जबकि की इंग्लिश क्या हो जाएगी? वाइल। क्या हो जाएगी? वाइल। आप मुझे परेशान कर रहे हो, कौन परेशान कर रहा है? आप। आपकी इंग्लिश क्या होती है? यू। यू के साथ क्या लगता है? आर। आप परेशान करने की इंग्लिश क्या होती है? टीज। क्या होती है? टीज होती है। तो he is playing with me while you are teasing me, जबकि आप मुझे परेशान कर रहे हो। Is that clear? Have you got proper? समझ में आया ना? Is there any doubt? कोई डाउट्स हैं? No. I have already told that if your tense will be clear then automatically nearly Nearly seventy percent uses will be clear. अगर टेंस आपके क्लियर हैं तो लगभग सत्तर परसेंट के यूजेस क्लियर होते हैं। अब जैसे दोनों स्टेप को ले लीजिए, पहला स्टेप ये, दूसरा स्टेप ये, बीच की संख्या क्या होती है, जबकि ये कनेक्टिव वर्ड है। बाकी first step principal clause and subordinating clause दोनों ही क्या हैं, पूरे कंप्लीट सेंस में है। हम दोनों को टेंस के अकॉर्डिंग सॉल्व कर रहे हैं, इसलिए टेंस को आप प्रॉपर माइंड में रखिए, definitely you can do something well. तो अब आपके समझ में आ गया होगा। अगर आपके अच्छे से समझ में आ गया है तो कुछ एक्सरसाइज नोट कीजिए, एक्सरसाइज कीजिए, क्योंकि हमें पता है कि आपके, आपके ऊपर छोड़ दिया जाता है तो आप लोग प्रैक्टिस बिल्कुल नहीं करते। जब आप लोग comment करके ये तक नहीं बता पाते कि you got your uses और नॉट, आपके समझ में आया कि नहीं यूज, उसकी रिप्लाई तक आप नहीं कर पाते, then how can I believe that you will do exercise your own self. तो मुझे विश्वास कैसे हो कि आप खुद से एक्सरसाइज करोगे। इसलिए कुछ एक्सरसाइज आपको मैं बोल दे रहा हूँ, कुछ आप खुद से कीजिएगा। लिखिए, जब मैं, मैं आपसे बहस कर रहा हूँ जबकि वह अपना पाठ याद कर रहा है। मैं आपसे बहस कर रहा हूँ जबकि वह अपना पाठ याद कर रहा है। ठीक है, वह अंग्रेजी सीख रही है जबकि मैं, जबकि मैं गहरी नींद में सो रहा हूँ। ठीक है, माँ, माँ मंदिर में पूजा कर रही है जबकि पिताजी बाहर रामायण पढ़ रहे हैं। मैं क्रिकेट खेल रहा हूँ जबकि वह मुझे अपने घर बुला रहा है। तुम सच बोल रहे हो जबकि मैं तुम्हें समझाने का प्रयास कर रहा हूँ। जज, जज अपराधी से प्रश्न पूछ रहा है जबकि वकील उसे बचा रहा है। मैं मेले में, मैं मेले में जलेबी खरीद रहा हूँ जबकि तुम आइसक्रीम खा रहे हो, जबकि तुम आइसक्रीम खा रहे हो। मैं बाजार जा रहा हूँ जबकि वह, मैं बाजार जा रहा हूँ जबकि वह मोबाइल चला रहा है। माली माला बना रहा है जबकि पुजारी मंदिर में फूल चढ़ा रहा है। Okay guys, now I hope that you have definitely done somewhat better. So for that things I would like to stop. आपको मैं जितने भी यूजेस दिया हूँ, जो भी बिप्स हैं आपके, उसे देख करके आप comment ज़रूर कीजिए ताकि उसमें जो चेंजिंग करना हो, we will do something well and you have to mind about this all things. We will meet in next video. Since then, goodbye and take care all of you.